Plenty. आज हम लोग the RUNWAY KITE का UNIT-3 रीड करेंगे। So now we are going to start. A month later a letter came for father. एक महीने बाद, यहाँ पे देखिए पहला लेटर जो है वो है बाद में और दूसरा लेटर जो है वो पत्र है। तो एक महीने बाद एक चिट्ठी आई फॉर फादर, पापा के लिए। After he finished reading it, जब उन्होंने अपना लेटर पढ़ना कंप्लीट कर लिया, फिनिश कर लिया, his eyes looked as if he had been crying. उनकी आँखों को देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे he is crying, वो रो रहे हैं। Do you want to know what became of your kite? तब पापा ने कहा कि क्या तुम लोगों को पता है कि तुम लोगों ने जो पतंग उड़ाई थी उसका क्या हुआ? He said, उन्होंने कहा। Then he sat down beside us, और वो हमारे पास बैठ गए, and told us the whole story, और हमें उन्होंने पूरी कहानी बताई। Father had a brother and a sister. पापा के एक भाई थे और एक सिस्टर भी थी। He had quarrelled with his brother and left home. उनका अपने भाई से झगड़ा हो गया और वो घर छोड़ दिए, लेफ्ट होम घर छोड़ दिए। किसके पापा? क्लॉड के पापा। ईयर्स आफ्टरवर्ड, कई साल बीतने के बाद, ही फेल्ट सॉरी, उन्हें बहुत दुख महसूस हुआ अपने परिवार के लिए। And when he went back, और जब वह वापस गए, ही फाउंड, उन्हें पता चला, his brother had died, उनके भाई की डेथ हो चुकी थी। And he couldn't find his sister, और उनकी बहन के बारे में उन्हें कुछ भी पता नहीं चला। The letter father had just received, जो लेटर अभी पापा ने जस्ट पाया है, the letter which he got now was from his sister, वह उनके सिस्टर के यहाँ से आया हुआ है जिनका नाम आंट एस्थर है, mother of Dick and Mimi, जो डिक और मिमी की मम्मी थी। She was a widow, वह अब एक विधवा हो चुकी हैं, मतलब her husband is no more now. Who lived hundreds of miles inland, जो कि ये लोग तो आइलैंड में रहते थे, तो जो मेन लैंड था मेन लैंड से कई मीलों भीतर वो अंदर रहते थे। One day when Dick and Mimi were out in the woods, hmm, so एक दिन डिक और मिमी जो थे वह वुड्स में मतलब जंगल में गए थे। They discovered the kite on the top of a tree. Hmm, उन लोगों को they found, उन लोगों को मिला एक पतंग जो है on the top of a tree, एक पेड़ के ऊपर मिला। एंड कैरिड it home, और वो लोग उसे जो भी हो जैसे भी हो उसको वहाँ से उन लोगों ने उतारा और उसे लेकर वो घर गए। When their mother saw the kite patched with the letter, जब उनकी माँ ने उस KITE को देखा जिसपे चिपका हुआ था वो लेटर, वो चिट्ठी, she turned pale, उनके चेहरे का जो कलर था वो अचानक से पीला पड़ गया। आउट ऑफ डर, डर के मारे या कोई आश्चर्यजनक घटना हुई होगी शायद इसलिए। It was the very letter she had once written to her brother.
यह वही चिट्ठी थी जो एक बार उसने अपने भाई को लिखी थी। Philippa was her mother's name and Claude was her father's. Philippa जो नाम स्पीकर का है, वह उनकी माँ का नाम था मतलब कि आंट एस्थर या फिर क्लॉड के पापा का माँ का नाम था फिलिप्पा और उनके पापा का नाम था क्लॉड। She knew उसे पता चल गया हु वी मस्ट बी कि हम लोग कौन होंगे। So she sat down and wrote to Big Half Moon इसीलिए वह बैठी और उन्होंने तुरंत एक लेटर लिखा बिग हाफ़ मून के लिए। And father received the letter और पापा उनका लेटर पाए। नेक्स्ट डे अगले दिन लेटर मिलने के अगले ही दिन father went and brought Aunt Esther and Dick and Mimi with him पापा आंट एस्थर को डिक को और मिमी को जाकर ले आए अपने साथ। They have been here ever since और तब से वो हमारे साथ ही हैं। Aunt Esther is a dear Aunt Esther हमारी बहुत ही प्रिय है। And Dick and Mimi are too jolly for words और डिक और मिमी तो हमारे लिए बहुत ही खुशी के मतलब कारण है कि हम लोग उनको मिलकर बहुत खुशी हुई है और उनके साथ हम लोग काफ़ी इंजॉय करते हैं। But the best of it लेकिन सबसे अच्छा यह रहा कि that we have relations now कि अब हमारे भी रिश्तेदार हैं, हमारे भी सगे संबंधी हैं। सो, आपने देखा कैसे कि एक छोटी सी चिट्ठी जिसको इन लोगों ने KITE पे चिपकाया और कैसे एक नए रिश्ते को उसने जन्म दिया। ओके आज के लिए इतना ही। थैंक्स.